मस्तिश्क पर जोर नहीं दे सकते और जादा बोल नहीं सकते इसलिए आप लोगों से छमा मांगने के लिए हम यहाँ हैं और जितने भी इश्रोता भाई वहन आस्था चेनल पर लाइब देख रहे हैं सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं उनसे भी हम चमा चाते हैं आप कथा अगर हमको थोड़ा बहुत भी आराम अगर लगता है तो हम आगे की कथाएं करेंगे नहीं तो जो कथाएं आगे भी बिलासपूर और हाले कोसा चत्तिस गड़ ये भी कथाएं कैंसिल हो जाएगी काशी विश्वनाद देवदिद्यो महादेव की क्रपा मनासा नगर में साथ दिवसी ये श्यो महापुराण की कथा श्रीमती शांती भाई स्वर्गी शंकलाल जी देवड़ा दिनेश लिला भाई देवड़ा दिलीप अलका देवड़ा राजेश सीमा देवड़ा प्रवें जीवन बाला देवड़ा देवड़ा प्रिवार द्वारा ये पवित्र मनसा पूर्ण महादेव की ये धरा मनासा जिसको मंदिरों का नगर भी कहा जाता है एसा कोई कथाकार नहीं होगा जो मनासा नहीं आना चाता होगा क्योंकि ये मंदिरों का नगर है जहां कथाकार कथा करना पसंद करते हैं कथा कहिना पसंद करते हैं पीछे महादेव की होली सीहोर की हुई महादेव की होली आश्टा की हुई आश्टा की महादेव की होली 29 तारीक हो हुई जिसमें गुलाल की जगा कोई नारियल फेका गया जिसके कारणवाज ब्रेन में थोड़ा सा डिक्कत आ गया है तो जो गुमा जैसे कि चोट लगती है तो गुमा उपर उठता है तो वो अंदर की और चोट लगने के करन अंदर सूजन हो गई है ब्रेन में तो डॉक्टरों के इसाब से माइंड पर ज्यादा जोर नहीं दे सकते हैं और लगातार दवाईयों पर अवियाल थोड़ा सा रहना पड़ेगा तो जब तक डॉक्टर परमिशन नहीं देते तब तक कथा हम कर नहीं सकते आप हमारी जीजी हो और आप हमारे जीजा हो एक भाई के दर्द को आप जोग जानते हो तो मुझे उम्मीद है कि आप सब यह पहुचे आप लोगों को कष्ट हुआ और केवल हमारे बच्चन को निभाना था इसलिए हॉस्पिटिल से छुट्टी करा कर मैं आज आप लोगों के बीच में आया थोड़ा कष्ट आपको हुआ होगा कि आप लोग अपना अपना खर्चा करकर यहां तक पहुचे होगे पर विश्वास रखियेगा हम देवडा परिवारत को यह वच्चन दे कर जाते हैं और मनासा वालों को यह कोई खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा अगले वर्ष बिटले सिवा समिति इसका ठाको करने के लिए इनी यजमान के पत पर हम आएंगे हमरे कलेक्टर महोदय SP, SDM, TI, SSP, SP कमिशनर यहां के विधायक, यहां के सांसर यहां के नगरपली का अध्यक्ष यहां के अध्यक्ष महोदय यह सब बहुत सुचारू रूप से उसका ठाका योजन करेंगे और उसका खर्चा पूरी विठले सिवा समीती उठाएगे आपको उसकी चिंता नहीं करना है बस थोड़ा शरीर में कष्ट होने के कारण बस हम हमरे मस्तिश्क पर जोर नहीं दे सकते और ज़्यादा बोल नहीं सकते इसलिए आप लोगों से चमा मांगने के लिए हम यहाँ है और जितने भी इश्रोता भाई बहन आस्था चेनल पर लाइब देख रहे हैं सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं उनसे भी हम चमा चाते हैं आप कथा अगर हमको थोड़ा बहुत भी आराम अगर लगता है तो हम आगे की कथाएं करेंगे नहीं तो जो कथाएं आगे भी बिलासपूर और हाले कोसा चप्तिजगर ये भी कथाएं कैंसिल हो जाएगी तो शरीर पर क्योंकि अगर हम पहले भी कथाओं में कहते हैं प्रथम सुख निरोगी काया तो अगर सुख है शरीर का तो आपको कथाएं आगे मिलती रहेगी और आप बाबा की श्रिण में रहेंगे नरियल का प्रेशर थोड़ा तेज़ था इसलिए वो चोट अंदर बेट गई है जिससे सूजन है थोड़ा उसमें तकलीब जादा हो रही है जिसके कायन वर्ष आप लोगों से हम छमा चाहेंगे पर आप लोगों से मिलना हुआ थोड़ी गलती हमारी हो गई जो हम आप लोगों के बीच कथा नहीं कह पा रहे हैं पर अगले वर्ष पका है ना जीजियो जमके तो बोलो पका है ना और मेरे जीजा जितने बेठें हैं जोड़ दर ताली वजा कर आपकी तरफ से भी पका है ना हम स्वयम आएंगे स्वयम बिटले सिवा समीती आएगी यजमान भी यही हमारा देवड़ा परिवार रहेगा उसमें किसी का खर्चा नहीं केवल आप लोगों को आकर कथा कुछ रवण करना रहेगा और अभी जितनी संख्या में आप लाखो की संख्या में आए हो उस अगली कथा में आप प्रथम दिन से ही पांच लाख से शुरुवात करना और इस कथा के लाभ लेना मना नहीं है आप लोगों तो एकवारपुना फिर छामाच आते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ यहां प्रिशासन ने भी बहुत अच्छी विवस्ता समा ली है देवड़ा परिवार ने पहले तो कथा कैंसिल हो गई थी फिर बापिस देवड़ा परिवार ने प्रयास किया यहां के कथा यहां बापिस मिली पर कथा में बाबा देवड़ी देव महादेव को जब कराना होगा आज भी हमारे देवड़ा परिवार की माता जी की आंख में आसू थे हमने का मा तुछ इंता मत कर तेरा बेटा तुझे वचन दे कर जाता है एक साल में बापिस आऊंगा कथा करन करेंगे तो मैं चमा चाते हुए इस कथा को यहीं पर विराम देता हूं और प्रयास करूंगा आप सब मुझे चमा करेंगे श्री शिवाय नमस्तू भ्याम आपका ये भाई फिर मिलेगा बापिस पुनाहा जब तक स्वास्थीक नहीं होता आगे की जो भी कथा हैं रहेंग लाइव उबरिश्वर धाम की जो रुद्राप्चिस्व की कथा है वो आपको डी लाइव साथ दिन श्रवन करने को मिल जाएगी हर हर एगवार देवडा परिवार के लिए जोड़दार तालीव जाएं जिनोंने इतनी मेहनत इतना वेवस्था सो चार रूप से करी है अब तो से एक बार मिलकर जरूर जाओंगा हर हर महा देव कि अधरी है अधरी दूख काटो मत बुरे करम कर बंदे बरना पच्छ पाएगा भगवान की आखों से तू पच्छ नहीं पाएगा हमारे जीवन का उसूल करता है हमारे जीवन की सबसे पहड़ी पहल करती है सत्ता बाद में सत्त पहले होना चाहिए पार्टी बाद में प्रगु का नाम पहले होना चाहिए राजनीती बाद में राष्ट की नीती राष्ट की रक्षा पहले होना चाहिए हम राजनीती में इतने उलच गए कि राष्ट की भलाई भूल गए राष्ट हित की पहलब